चलिए आज हम ये जो अपनी बुक है resolution, इसका जो थर्ड लेसन है GROWING UP PAINS, इसको हम शुरू कर रहे हैं आज। GROWING UP PAINS जो लेसन लिखा हुआ है ये आर के मूर्ति का लिखा हुआ लेसन है। एक भारतीय राइटर हैं, बच्चों के लिए काफ़ी कुछ लिखते हैं ये। पचास से ज़्यादा किताबें इन्होंने लिख दी हैं अब तक और कई पुरस्कार भी इनको प्राप्त हो चुके हैं। और ये जो आज हम एक लेसन पढ़ रहे हैं GROWING UP PAINS, GROWING UP PAINS का मतलब होता है, ग्रोइंग अप का मतलब बढ़ते हुए, बढ़ते हुए बच्चे, किशोर अवस्था के बच्चे जैसे आप लोग हैं, इनकी दुख तकलीफें। ये क्या दुख तकलीफें होती हैं? एक्चुअली लाइफ का सबसे क्रिटिकल टाइम होता है ये, सबसे ज्यादा संवेदनशील समय होता है ये किशोरावस्था जिसको हम बोलते हैं। किशोरावस्था का मतलब आप ये मान लीजिए कि 10-11 साल से लेकर के 18-20 साल तक की जो उम्र होती है, जो आपकी उम्र चल रही है अभी, ये किशोरावस्था की उम्र कहलाती है। और इस उम्र में शारीरिक और मानसिक कई प्रकार के परिवर्तन होते हैं। शारीरिक परिवर्तन कई प्रकार के होते हैं। हमारे शरीर में कई प्रकार के ऐसे परिवर्तन आने शुरू हो जाते हैं जो हमें परेशान करते हैं कई बार। शारीरिक संरचना में बदलाव होना शुरू हो जाता है, दाढ़ी मूछ आने लग जाती है। मानसिक रूप से भी हम, हमारे अंदर बहुत सारे परिवर्तन आते हैं। हमें लगता है कि अब हम ना, एक्चुअली ये जो उम्र होती है ना तो छोटे और ना बड़े, इस उम्र में आप लोगों को लगता है कि बस हम सब कुछ कर सकते हैं, हम ही हैं जो हैं। जरा सा कोई आपको कुछ कहे तो बुरा लगता है। ये अवस्था ही ऐसी होती है, आधी कच्ची अवस्था होती है, आधी पक्की अवस्था होती है। छोटे भी नहीं होते हैं और बड़े भी नहीं होते हैं। और <coughs> माँ बाप, माता पिता जो होते हैं उनके लिए भी बड़ी चिंता का विषय होता है ये जो उम्र होती है बच्चों की, क्योंकि बच्चे इस उम्र में कई बार गलत रास्तों पे भी चल पड़ते हैं। तो माता पिता भी अपने बच्चों का विशेष रूप से ध्यान रखते हैं। छोटे बच्चे होते हैं, सड़क पे खेल रहे होते हैं, कोई बात नहीं है। बड़े बच्चों को भी, वो भी अपने आप को संभाल लेते हैं। लेकिन आपकी उम्र के जो बच्चे होते हैं, क्योंकि उनकी समझ कम होती है, गलत रास्ते पर चल जाने, चले जाने की पूरी संभावनाएँ होती हैं। गलत लोगों के साथ रहें, गलत रास्ते पर चले जाएँ, इस बात की पूरी संभावना होती है। तो माता-पिता को भी बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता होती है। अब माता पिता क्या करते हैं? रोक टोक करते हैं। ये करो, वो मत करो, यहाँ बैठो, वहाँ मत उठो, ऐसे पचास तरह की बातें होती हैं। और इस उम्र का जो बच्चा होता है, उसको बुरी लगती हैं ये बातें, क्योंकि वो आज़ादी चाहता है अपने लिए। वो चाहता है कि मेरे को कोई कुछ नहीं कहे, मैं मेरे हिसाब से कर लूँगा सारी चीज़ों को। और माता पिता को लगता है कि नहीं, हम इसका ध्यान रखें, हम इसको समझाएँ। तो ये एक प्रकार से संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो जाती है किशोरावस्था के बच्चों में और माता पिता के बीच में। दोस्त के यहाँ पार्टी में जाना है तो नहीं जाना, मना कर देते हैं, नहीं, कोई ज़रूरत नहीं है, पढ़ाई करो। लेकिन बच्चा जाना चाहता है। कई तरीके की बातें होती हैं। तो ये सब चीज़ें आवाज़ भारी होने लग जाती है और दाढ़ी मूछ आने लग जाती हैं, चेहरे पर पिंपल्स भी कई बच्चों के आने शुरू हो जाते हैं। तो बड़ी परिवर्तन की अवस्था होती है ये एक। और इस परिवर्तन की अवस्था में अब वो तो जो बेचारा बच्चा उसको झेल रहा है जिन सब चीज़ों को वही समझता है इन चीज़ों को। तो इसी को लेकर के ये एक लेसन लिखा गया है है ना? देखें जरा क्या है ये। Life is hard I tell myself as I stand before the mirror and watch acne that dreaded scum of a disease और यहाँ पर एक लड़का है, उसी के शब्दों में लिखी हुई है ये बात। वो कहता है कि life is hard I tell myself as I stand before the mirror and watch acne और मैं शीशे के सामने खड़ा हुआ हूँ और शीशे के सामने खड़ा होकर के जब मैं मेरे चेहरे की जो मुहासे हैं, कील मुहासे हो जाते हैं, उनको देखते हुए मैं कहता हूँ that dreaded scum of a disease यानी कि जो एक प्रकार की एक गंदगी का प्रतीक है, यानी कि एक बीमारी है एक प्रकार की है। अब वो ऐसे अंदर की जो चिकनाई होती है, कुछ ऐसी चीज़ें उसमें भरी हुई होती हैं तो गंदगी होती है। तो वो अपने उन मुहासों को देख करके कहता है कि ओहो, लाइफ कितनी हार्ड है, जीवन बहुत मुश्किल है, बहुत कठिन है ये जीवन। Playing havoc with my face और अपने मुहासों को देख करके कहता है कि देखो इन मुहासों ने मेरे पूरे चेहरे को बर्बाद कर दिया है। होता है कईयों के हो जाते हैं, कईयों के नहीं होते। I wish I could drive the pimples out with wave of the hand और वो बच्चा सोचता है कि काश मैं इन पिंपल्स को जरे मेरे चेहरे के ऊपर हो गए ऐसे मैं झाड़ करके इनको अपने हाथ से और उनको दूर कर पाता। मतलब उसको हटा देने का मन करता है उनको। Then I tell myself that acne is a temporary ravage that makes life a little less comfortable for a teenager. और फिर मैं अपने आप से ही कहता हूँ, I tell myself, myself एक रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है यहाँ पर, और फिर मैं अपने आप से ही कहता हूँ कि that acne is a temporary ravage, कि ये जो एक्ने है ये तो एक अस्थायी रूप से विनाशकारी चीज है, नष्ट कर देने वाली चीज है। That makes life a little less comfortable for a teenager. और ये जो किशोरावस्था के बच्चे होते हैं उन बच्चों के लिए थोड़ा सा ये जो जीवन है थोड़ा सा कठिन हो जाता है इन मुहासों के साथ। अच्छा नहीं लगता, वो बार बार अजीब सा भी लगता है चेहरे के ऊपर, बार बार वो उसको हटाने की कोशिश करता है लेकिन हटता नहीं है। कितना चेहरा बेकार हो जाता है, वो सोचता है मनी मन के अंदर। But it is a sure sign of a child mounting into an adult. लेकिन ये जो मुहासे हैं ये एक चिन्ह है कि एक जो बच्चा है वो धीरे धीरे एक वयस्क रूप लेता जा रहा है, बड़ा होता जा रहा है। Life is tough. I turn away from the mirror when it strikes me like a bolt of lightning. और मैं एकदम से शीशे से दूर होता हूँ, जैसे कि एक बिजली की चमक होती है, बिजली की एक कौंध होती है, इस तरीके से एक विचार मेरे मन में आता है और मैं शीशे से अपने आप को दूर कर लेता हूँ। विचार आता है कि जीवन बहुत कठिन है, बहुत मुश्किल है। My voice has turned rough, almost raucous. और मेरी आवाज भी अब तो थोड़ी सी भारी हो गई है, कर्कश हो गई है। मैंने कहा ना आवाज में फर्क आ जाता है, आवाज भी भारी होने लग जाती है। It grates if I may add. और मैं अगर ये भी कह सकता हूँ कि ये आवाज एक प्रकार से अच्छी नहीं लगती है, चुभती हुई सी प्रतीत होती है। और where has my sweet voice, where has my sweet soft voice gone. और मेरी वो अच्छी मधुर मीठी आवाज कहाँ गई? Have I caught a cold. आवाज थोड़ी भारी हो जाती है तो उस लड़के को लगता है कि ये क्या हो गया मेरी आवाज को, क्या मुझे कोई सर्दी जुकाम हो गया है? जुकाम जब होता है तो, जुकाम जब होता है तो आवाज थोड़ी भारी हो जाती है, तो उस बच्चे को लगता है कि यार क्या बात है, मेरी आवाज इतनी भारी कैसे हो गई है, क्या मुझे कोई सर्दी जुकाम हो गया है? Such gruffness goes hand in hand with a cold. क्योंकि मैंने आपको बताया अभी कि जब सर्दी जुकाम हो जाता है ना व्यक्ति को, तो भी आवाज जो है वो थोड़ी सी भारी हो जाती है। अभी आप देखते भी होंगे कई बार आवाज से भी पता चल जाता है, जब सर्दी जुकाम होता है तो आवाज भी भारी होने लग जाती है।
But the common cold and I have nothing to do with each other at least at this moment. लेकिन अभी तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ना तो मुझे कोई जुकाम है ना कोई सर्दी है, तो मेरे को जुकाम भी नहीं है, तो फिर ये मेरी आवाज इतनी भारी क्यों हो रही है? मतलब उसको समझ नहीं आ पा रहा है, उसके अंदर जो ये परिवर्तन हो रहे हैं, शारीरिक परिवर्तन हो रहे हैं, वो सोच रहा है इन चीजों के बारे में। Is there an uncommon cold, या ये क्या कोई असामान्य कोई जुकाम है, कोई सर्दी है जो मुझे महसूस नहीं हो रहा और हो गया है? A light banter lifts my spirits, और ये जो हल्की सी बात है ये मेरे मन को, मन के अंदर जो उत्साह है, जो जोश है, उसको थोड़ा सा बढ़ा देती है। A common cold is common to all mankind. एक जो सामान्य जुकाम होता है वो तो सबके लिए एक जैसा ही होता है, तो मेरे लिए कोई स्पेशल जुकाम हो गया है ये जो मेरी आवाज इतनी भारी हो गई है। But every time I catch a cold it becomes an uncommon one for Appa and Amma. लेकिन उसको लगता है, वो सोच रहा है कि लेकिन जब भी मुझे जुकाम हो जाता है, सर्दी लग जाती है, तो मेरे मदर फादर के लिए, मेरे अम्मा और मेरे अप्पा के लिए तो एक असामान्य सी बात हो जाती है, वो चिंता हो जाती है उनको बहुत ज्यादा। They think I have come down with a dangerous cold. उनको लगता है कि मुझे कोई बहुत जबरदस्त तरीके से मुझे सर्दी लग गई है। वन that could kill, और शायद कोई ऐसी सर्दी है, कोई ऐसा जुकाम है जिससे कि मैं मर जाऊंगा। They force me into bed, send for the doctor who pumps all sorts of medicine into my system. और वो मुझे जबरदस्ती बिस्तर में भेज देते हैं, रोज सो जा और बिस्तर में ले जा और ओढ़ ले, और पचास तरह की बातें होती हैं। अभी सर्दियां आने वाली हैं, आप भी देखते हो, आपके साथ भी ये सब चीजें होती हैं। कपड़े पहन ले, गर्म कपड़े पहन ले, स्वेटर पहन ले, सर्दी लग गई है तेरे को, जुकाम हो गया है तेरे को, और डॉक्टर के पास ले जाते हैं जबरदस्ती। और डॉक्टर क्या कहता है, करता क्या है, वो हर तरह की दवाइयां मेरे शरीर के अंदर डाल देता है, इंजेक्शन लगा देगा, दस बीस तरह की टैबलेट्स दे देगा, कैप्सूल दे देगा, ये सब कुछ होता है। When I tease them for being over protective, they grunt. और जब मैं उनसे कहता हूं कि ये क्या आप, अब मैं कोई बच्चा हूं कि आप मेरा इतना ध्यान रखते हो, मैं बड़ा हो गया हूं, अब मैं अपना ध्यान खुद रख सकता हूं, तो वो गुर्राते हैं मेरे ऊपर, चुप हो जाओ, how do you know, तुम्हें क्या पता चलेगा, you are too young to understand for fears, अभी तुम इतने छोटे, अभी तुम इतने बड़े नहीं हुए हो, अभी तुम छोटे हो, तुम क्या समझो हमारी, तुम्हारा डर, हमारी चिंता क्या होती है, चुप रहो तुम।
I am no coward sorry only our only child the apple of our eye तुम हमारे अकेले इकलौते बच्चे हो, तुम तो हमारी आँखों के तारे हो। हम्म? तुमको क्या पता हमारे को तुम्हारी कितनी चिंता रहती है। चुप रहो बस, चुपचाप दवाई ले लो, चुपचाप सो जाओ बिस्तर में। इस तरीके से किया जाता है। And if as if they understood my fears वो बोलते तो ऐसे हैं जैसे कि वो मेरी तकलीफों को समझते हो। खुद ने तो कह दिया कि तुम क्या जानो हमारी दुख तकलीफों को, हमारे डर को, हमारी चिंता को। ऐसे बोलते हैं जैसे वो हमारे को समझते हो। I too have my fear मेरी भी तो अपनी चिंताएँ हैं, मेरा भी तो अपना डर है, मेरी भी तो अपनी फिक्र है, मेरी भी तो है कुछ चीजें। It was not there till the other day अभी कल तक तो कोई बात नहीं थी ऐसी, कल तक तो सब कुछ ठीक था। But suddenly out of nowhere it has appeared लेकिन पता नहीं आज कहाँ मेरे मन के अंदर ये डर पैदा हो गया है, ये आशंका पैदा हो गई है। It fills all my walking thoughts and haunts my dreams too. Sorry, it fills all my waking thoughts and haunts my dreams too. और पता है ये जो विचार मेरे मन के अंदर आ रहे हैं, इससे मैं बड़ा, मतलब अब तो मैं सपने में भी मुझे ये चीजें दिखाई देने लगी हैं, मैं बड़ा बेचैन सा हो जाता हूँ। ये मेरे जितने भी विचार हैं, इन विचारों में ये डर आ जाता है, ये आशंका आ जाती है। तो सपनों में भी आजकल तो मुझे यही चीजें दिखाई देती हैं। I try to dispel the fear हालाँकि मैं कोशिश करता हूँ अपने इस डर को दूर करने की। मेरे मन के अंदर जो ये आशंका हो गई है कि मुझे क्या हो गया है आजकल, मेरी आवाज भारी हो गई है, ये चेहरे के ऊपर ये फुंसियाँ सी हो गई हैं, क्या हो क्या गया है मुझे। तो एक प्रकार का डर होता है मेरे अंदर, मैं इसको दूर करने की कोशिश भी करता हूँ। I tell my self, मैं अपने आप से कहता हूँ, only cowards fear, I am no coward. अपने आप से कहता हूँ कि अरे डरते क्यों, जो डरते तो वो हैं जो, जो डरपोक होते हैं, मैं कोई डरपोक थोड़ी हूँ, जो होगा देखा जाएगा। क्या हुआ, थोड़े से मुहासे तो निकल रहे हैं, थोड़ी सी आवाज ही तो भारी हो रही है, कोई बात नहीं है। But this bravado doesn't last long, लेकिन ये जो मेरी बहादुरी है ज्यादा देर तक नहीं चलती। <laughs> फिर मन में वही बातें आने लग जाती हैं, क्या हो रहा है ये, क्यों हो रहा है ये। फिर अपने मन को समझाता हूँ, फिर ऐसा महसूस होने लग जाता है।
The more I think of it the stronger becomes the hold of this fear. और जितना ज़्यादा मैं इस चीज़ के बारे में सोचता हूँ, उतना ही ज़्यादा वो डर मुझे और मजबूती के साथ जकड़ता, पकड़ता चला जाता है। I am no longer my usual self. अब मैं पहले जैसा नहीं रहा हूँ, पहले जैसा मैं नहीं रहा हूँ। अब होता है, ये उम्र ऐसी होती है। परिवर्तन, मैंने कहा ना, शारीरिक और मानसिक परिवर्तन होते हैं इस उम्र के अंदर। I have become a stranger to myself. मैं अपने खुद के लिए ही एक अजनबी बन गया हूँ। मैं खुद को समझ नहीं पा रहा हूँ, अपने आप को नहीं समझ पा रहा हूँ मैं। Till the other day I used to feel happy when Amma walked in unannounced, surveyed the room, gently chided me. और अभी कल की तो बात है, दो दिन पहले, चार दिन पहले, तो मुझे बड़ी खुशी होती थी जब अम्मा मेरे कमरे के अंदर बिना बताए आ जाती थी, मेरे कमरे को देखती थी और मुझे बड़े प्यार से डांटती थी, ये क्या फैला रखा है, ये यहाँ किताब फैला रखी है, कॉपी फैला रखी है। मुझे बुरा नहीं लगता था, मुझे अच्छा लगता था जब मेरी माँ मेरे कमरे के अंदर आती थी। Is this a room or a pigsty, ये क्या बना रखा है तुमने अपने कमरे को? मेरी माँ कहती थी मुझसे कि तुमने अपने कमरे को कितना गंदा कर रखा है, क्या सुअरों का बाड़ा बना रखा है? कोई कोई चीज कहीं पड़ी है, कोई चीज कहीं पड़ी है। और and quickly got down to the task of cleaning the room. और मेरी माँ तुरंत कमरे की सफाई में लग जाती थी। तब मुझे बुरा नहीं लगता था। थोड़े दिन पहले की बात है, मैं छोटा था। She would work at it with total dedication. और मेरी माँ पूरे मन से मेरे कमरे में साफ सफाई करती, हर चीज को व्यवस्थित करती। आपके घर में भी होता होगा ऐसा। The books would go back into the book case और साइड रैक। और मेरी किताबें जो इधर उधर पड़ी रहती थी, मेरी माँ उन किताबों को वापस से उनकी जो उनका जो निर्धारित स्थान होता है, कोई सेल्व्स है या जो भी कुछ है, वहाँ रख दिया करती थी। The caps and pens pulled apart by me would get reunited. और कहीं पेन पड़ा है, कहीं पेन का कैप पड़ा हुआ है, तो मेरी माँ वापस पेन को, पेन के अंदर कैप लगा करके उसको वापस रख दिया करती थी। Bits and pieces of crayons that dot the floor would go into the bin. और छोटे छोटे जो टुकड़े होते थे, जो कलर्स होते हैं, क्रेयन समझते हो ना आप,
कलर होता है sir. Yes sir.
छोटे छोटे से चौक जैसे टुकड़े होते हैं कलर वगैरह के, हाँ, तो वो वो इधर उधर पड़े रहते थे छोटे छोटे, मतलब मेरी माँ उनको उठा करके डस्टबिन में डाल दिया करती थी।
Yes sir.
The dust would be swept off The table and the room would gain a fresh look और जो पूरे कमरे की झाड़ू लगा दी जाती थी और जो भी गंदगी होती थी उसको डस्टबिन में डाल दिया जाता था और पूरा कमरा एकदम ऐसा साफ़ सुथरा नज़र आता था। ये थोड़े दिनों पहले तो ये सब मुझे अच्छा लगता था, मुझे बुरा नहीं लगता था जब मेरी माँ मेरे कमरे के अंदर आती थी। But now how I hate her now when she does that लेकिन अब जब मेरी माँ मेरे कमरे के अंदर आती है, अब मुझे अच्छा नहीं लगता है। देखिए आप ये परिवर्तन। पहले अच्छा लगता था, अब अच्छा नहीं लगता है। I have put up a warning on the door और पता है अब तो मैंने अपने दरवाजे के ऊपर एक <laughs> एक स्टिकर लगा दिया है। Knock down knock before you enter क्या लगा दिया है पता है? अंदर आने से पहले खटखटाएँ जरा दरवाजे को आप, बोलिए आप। पहले मेरी माँ बिना बताए अंदर आ जाती थी तो मुझे कुछ भी बुरा नहीं लगता था अच्छा लगता था, पर अब मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ मेरी भी, मैं भी मेरी प्राइवेसी चाहता हूँ। इसलिए मैं चाहता हूँ कि अब कोई भी मेरे कमरे के अंदर आए तो नॉक करके आए। देखिए आप। Beneath the above instruction is a warning my room love it or hate it और उसके नीचे लिखा हुआ है कि ये मेरा कमरा है। मैं इसको मुझे ये अच्छा लगे या बुरा लगे, मैं इसको साफ़ रखूँ या गंदा रखूँ, आप कुछ मत करो इसमें आकर के। मतलब मेरा कमरा है, आप मत छेड़ो। मैं अपने आप साफ़ सफ़ाई कर लूँगा, मेरी जो चीज़ें जहाँ है वहाँ पड़ी रहने दो आप। मतलब अब इस उम्र में आने के बाद में उसको ऐसा लगता है कि नहीं, अब मेरी किसी भी चीज़ के साथ छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए। अम्मा सीज द नोटिस और माँ माँ तो माँ होती है। और माँ उस नोटिस को देखती है जो मैंने दरवाजे पे लगा रखा है। As if it is Greek और लेटिन जैसे कि वो किसी ग्रीक भाषा में या लेटिन भाषा में लिखा हुआ हो, यानी कि मेरी माँ उस नोटिस को देख के भी अनदेखा कर देती है। माँ को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। होगा नोटिस लगा दिया है तो उसको तो जो करना है वो करेगी। She continues to step into my room unmindful of my privacy और मेरी माँ लगातार मेरे कमरे के अंदर आती रहती है। उसको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि भाई मेरी भी कोई प्राइवेसी है। <laughs> कभी भी आके कमरा चेक कर लेती है। एनी टाइम रात को बारह बजे आके जगा देती है। हाँ भाई, क्या चल रहा है? अरे यार, मेरा कमरा है, मैं बड़ा हो गया हूँ। ना ना, काहेगा बड़ा हो गया है तू? चल हट। <laughs> ऐसा होता है। How can I make her understand that I need privacy मैं अपनी माँ को कैसे समझाऊं कि माँ, मुझे भी कुछ प्राइवेसी चाहिए, अब मैं बड़ा हो गया हूँ। If only she senses the gossamer thin certain sorry curtain that has come up between me and my parents. और क्या उसको थोड़ी सी समझ है कि अब मेरे मेरे और उसके बीच में, अब मेरे और मेरे माता पिताओं के बीच में एक जैसे मकड़ी का जाला नहीं होता है, एक बहुत बारीक सा, ऐसा एक गॉसमर थिन कर्टेन, मतलब एक मकड़ी के जाले जैसा एक एक पतला सा एक पर्दा हम लोगों के बीच में आ चुका है। समझना चाहिए मेरी माँ को। होता भी है थोड़ा सा, बच्चा जब बड़ा हो जाता है तो थोड़ा सा होता है कि जो हमारे बीच में अब एक जो छोटी सी जो उम्र का जो फर्क आ गया है, अब मैं बड़ा हो गया हूँ, तो मेरी माँ को थोड़ा सा एक इस बात को समझना चाहिए। Is this what growing up is all about, a matter of individually, a snapping of bonds? क्या ये एक बड़े होने की कोई निशानी है? Is this what growing up is all about, a matter of individuality? कि एक बड़ा होने का मतलब ये है, वयस्क होने का मतलब है कि जो हमारे बंधन हैं उन बंधनों को तोड़ दें, हमें भी थोड़ी सी निजता चाहिए, हमें भी प्राइवेसी चाहिए। Who wants to snap bonds with one's parents? और अपने माता पिता के साथ इस संबंध को कौन तोड़ना चाहता है? कोई नहीं तोड़ना चाहता, कोई नहीं तोड़ना चाहता। सभी चाहते हैं कि माता पिता के साथ वो रहें, उनका प्यार उनको मिलता रहे। कौन तोड़ना चाहता है? मैं भी नहीं तोड़ना चाहता। Not I. The very thought makes me cry, yet I feel I am drawing away from them. केवल ये विचार मात्र कि मैं अपने माता पिता के साथ किसी प्रकार के बंधन से दूर होता जा रहा हूं, मैं भी नहीं तोड़ना चाहता उनसे अपने बंधन को, लेकिन केवल ये एक विचार मात्र कि मैं अपने माता पिता से थोड़ा थोड़ा दूर होता जा रहा हूं, मुझे रोना आ जाता है। लेकिन क्या करूं, इस उम्र में ऐसी फीलिंग्स मेरे अंदर आ रही हैं। एक छोटा बच्चा होता है, माता पिता के सिर पे चढ़ जाता है, गोदी में जाके बैठ जाता है, लेकिन जैसे जैसे वो बड़ा होता है, कर पाता है कि आज आप जाके बैठते हो क्या अपने पापा की गोदी में? बैठते हो क्या? ना, नहीं बैठते।
नहीं सर। नहीं
No sir.
पहले आपको पिताजी का इंतजार रहता था, अभी आ रहे होंगे ऑफिस से, गेट पे खड़े रहते थे, जब जाते थे तो आप भी उनके साथ साथ जाने की कोशिश करते थे। अब अब होता है क्या ऐसा? नहीं, अपने काम में लगे रहते हो आप।
नहीं सर।
वो कभी भी चले जाते हैं, कभी भी आ जाते हैं, आप उनके पीछे दौड़ते हो क्या अब? नहीं, नहीं ना।
Yes sir.
हाँ, तो कौन चाहता है, कोई चाहता तो नहीं है इन संबंधों को तोड़ना, लेकिन फिर भी मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि जैसे मैं उनसे दूर होता जा रहा हूं। और I am, और एम आई इमेजिनिंग, या फिर मैं केवल कल्पना कर रहा हूं। I think Appa is watchful and wary when he meets me. और मैं महसूस ऐसा करता हूं, मुझे ऐसा लगता है कि जब भी अप्पा यानी कि मेरे पापा मुझे देखते हैं, जब भी मुझसे वो मिलते हैं, तो मुझको बड़ी चौकन्नी नजरों से देखते हैं वो।
सावधान नजरों से मुझे देखते हैं, बड़े चौकन्ने रहते हैं वो। Of course his eyes gleam with joy whenever I walk into his presence. निश्चित रूप से जब भी मैं उनके सामने जाता हूँ, जब भी वो आते हैं, तो वो उनकी आँखों में एक चमक आ जाती है मुझे देख करके। अपने बच्चे को देख के तो खुशी होती है। But it is as spontaneous as it used to be. लेकिन क्या ये बिल्कुल अपने आप ही आने वाली चमक है? जिस प्रकार से जब आप छोटे होते हैं और एक पिता जब आता है घर पे अपने बच्चे को देखता है तो जो खुशी होती है, क्या अपने आप ही वो खुशी होती थी? क्या ये खुशी भी ऐसी है? और am I unable to feel its warmth because of the curtain that has come up between us? या फिर पिता के मन में तो वही खुशी आती है अब भी मुझे देख करके, लेकिन शायद हम लोगों के बीच में एक जो पतला पर्दा आ गया है ये, इसकी वजह से शायद मैं उनकी उस प्यार को, उस प्रेम को शायद मैं महसूस नहीं कर पाता हूँ। Maybe because of the curtain he sees me as someone different, or rather misty figure, imprecise, vague and elusive, developing a form that is difficult for him to gaze. हो सकता है हमारे बीच में ये जो पर्दा आ गया है अब हल्का सा, इस पर्दे की वजह से शायद वो मुझे कुछ अलग नजर से देखते हों, शायद मैं उनको एक अस्पष्ट धुंधला सा व्यक्ति दिखाई देता हूँ, जो कि मैं एक अलग रूप में परिवर्तित होता जा रहा हूँ और शायद वो इस बात को देख नहीं पाते हो। Maybe he too is scared of this new figure. हो सकता है कि वो भी मेरी इस नए रूप रंग को देख करके थोड़ा सा उनके मन में भी डर आता हो। बच्चा बड़ा होता जा रहा है, डर का मतलब कि भाई ये क्या हो रहा है इसको। ये सब चीजें होती हैं, सबके साथ होती हैं, कम ज्यादा। Is that why at times he makes extra efforts to be overly overtly affectionate? और क्या यही कारण है कि कभी-कभी मेरे पिताजी कुछ अतिरिक्त प्रयासों के साथ में मेरे साथ मतलब अपना स्नेहमयी, अपना स्नेह दिखाने की कोशिश करते हैं? क्या यही कारण है? I do not know. Maybe he tries to kill the fear in him by beating me, sorry, by treating me with caution. और शायद, मुझे नहीं पता, शायद maybe he tries to kill the fear in him. हो सकता है कि मेरे पिताजी के अंदर जो डर है वो अपने उस डर को मारने की कोशिश करते हो। By treating me with caution, मेरे साथ बड़ी सावधानी पूर्वक व्यवहार करते हो। जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो फिर उसके साथ <coughs> व्यवहार भी उसी के अनुरूप होना चाहिए, सावधानी से। बच्चा बड़ा हो रहा है, कई बार कह भी देती है माँ और कोई, अरे इससे ऐसे मत बोला करो, अब देखो बच्चा बड़ा हो रहा है आपका, पहले तो छोटा था कुछ भी कह लिया, अब कोई ऐसी कुछ चाटा मार देते हैं क्या? नहीं, डांटना भी इतना आसान नहीं होता है, बड़ा हो रहा है बच्चा, ऐसे थोड़ा हिसाब से डांटो यार। अब हम्म? होता है, पर कई तो होते हैं, खूब डांट पड़ती रहती है। होते हैं, कई कई तरीके की बातें होती हैं, हर तरीके के लोग हैं, हर तरीके की बातें हैं। He find safety in treating me as a child और एक बच्चे के रूप में जब मुझसे व्यवहार करते हैं वो तो वो अपने आप को सुरक्षित महसूस करते हैं। He runs his fingers through my thick curly hair, holds my hat close to his chest and pats me. वो एक जैसे छोटे बच्चे के को अपने पकड़ के अपने गले से लगा लेते हैं, सीने से लगा लेते हैं, उसके बालों में हाथ चलाते हैं, वो इस प्रकार से करने की कोशिश करते हैं। I would not say I hate him for doing that. मैं ये नहीं कहूँगा कि मुझे उनका ये सब कुछ करना अच्छा नहीं लगता है, but I am not able to enjoy it as I used to. लेकिन अब मुझे इस चीज में उतना आनंद नहीं आता है जितना पहले आता था। पहले तो गोदी में भी बैठ जाया करता था, पिताजी मुझे पकड़ लिया करते थे, मेरे सिर को सहलाते थे, मेरी पीठ को थपथपाते थे, मुझे अपने गले से लगा लिया करते थे। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मुझे पिताजी का ये सब कुछ करना बुरा लगता है अब, पर अब मुझे वो मजा नहीं आता जो पहले आता था जब मैं छोटा था। Once I would give the whole world for being held lovingly by Appa. और एक सम, एक समय ऐसा था जब मैं छोटा था तो मैं पूरे संसार को छोड़ने को तैयार हो जाता था। मैंने आपको क्या कहा अभी, पिता के साथ जाने के लिए तैयार हो जाता था, भागता था उनके पीछे, उनसे लिपट जाया करता था, पूरे संसार को सब कुछ छोड़ देने को मैं तैयार हो जाता था एक बार तो, मतलब जब मैं छोटा था। परंतु अब ऐसा नहीं है। Now I feel as if it is not what Appa should do to me. और अब मुझे ऐसा लगता है कि नहीं, अब मेरे साथ मेरे पापा को ऐसा नहीं करना चाहिए, मैं बड़ा हो रहा हूं। Is it not my time? क्या अब समय नहीं है? I tell myself that he treats me as a grown up, specially when he has been reminding me to behave like one. और अब मुझे लगता है कि क्या अब समय नहीं आ गया है कि जब मेरे पिताजी को मेरे साथ एक, एक बड़े व्यक्ति की तरह व्यवहार करना चाहिए, जैसे कि मैं बड़ा हो गया हूं। और वो भी तब, specially when he has been reminding me to behave like one. और वो भी तब जब वो मुझे बार बार याद दिलवाते हैं कि अब तुम बड़े हो गए हो। अब ये बड़ी प्रॉब्लम होती है। कभी तो कहते हैं कि बड़े हो गए हो, कभी कहते हैं कि तुम इतने बड़े नहीं हुए हो अभी। अरे बड़ा हो गया है, जरा ढंग से बैठा कर, ढंग से काम किया कर। अच्छा जी बड़ा हो गया मैं। फिर कभी कहते हैं कि अरे अभी तू इतना बड़ा नहीं हुआ है।
अरे अभी तू बड़ा हो गया है, थोड़ा सा ढंग से बोला कर, अब तू छोटा नहीं रहा है। अच्छा पिताजी आपकी मोटरसाइकिल चलाया हूँ। अच्छा अभी इतना भी बड़ा नहीं हुआ है तू, अभी बच्चा है, बच्चे की तरह रह। अब यार ये बड़ी प्रॉब्लम वाली बात है, ये समझ में नहीं आता है कि मैं बच्चा हूँ या बड़ा हूँ। कभी तो कहते हैं कि तू बड़ा हो गया है और कभी कहते हैं कि तू अभी बड़ा नहीं हुआ है। तो बार बार जब मेरे को याद दिलवाते हैं कि अब तू बड़ा हो गया है, बड़ों की तरह व्यवहार किया कर, और फिर मेरे साथ ऐसा व्यवहार करने लग जाते हैं जैसे मैं बहुत छोटा हूँ। I fall and slip and scream with pain because of I sprain. और जब मेरे पैर में कोई मोच आ जाती है तो मैं गिर जाता हूँ, मेरा पैर फिसल जाता है और मैं चिल्लाता हूँ, रोता हूँ जब मैं दर्द से। तो अम्मा इज ऑल काइंडनेस. अब माँ तो बड़ी दयालु होती है, उसको तो अरे क्या हो गया मेरे बच्चे को, अरे अरे लग गई रे, अरे ऐसे होती है माँ तो। पर पिता ऐसा नहीं होता है, पिता थोड़ा सा कठोर होता है। क्या हो गया, क्यों चिल्ला रहा है, हैं बच्चे की तरह चिल्ला रहा है, अब तू बच्चा है क्या कोई? अरे अभी कल तो आप कह रहे थे कि तू बड़ा नहीं हुआ है, बच्चा है, आज आप कह रहे हो कि तू बच्चा है क्या, तू बच्चे की तरह रो रहा है। बोलिए आप। He growls, you are 14, Sameer, Sameer तुम 14 साल के हो गए हो। It is time you learn how to bear pain with stoic courage. और आप इतने बड़े हो गए हो, तुम्हें सीखना चाहिए, छोटे बच्चों की तरह मत रोया करो। तुम्हें, तुम्हारे अंदर इतना साहस होना चाहिए कि तुम किसी दुख तकलीफ को सहन कर सको। You are no longer a child, अब तुम कोई छोटे बच्चे नहीं रहे हो। I can not forget those words, मैं इन शब्दों को भूल नहीं पाता हूँ। Next evening before Appa has return from office I walk up to Amma. और अगले शाम को पापा जब ऑफिस से वापस आए उससे पहले मैं अपनी माँ के पास गया। I walk up to Amma, she welcomes me with a big smile. और मेरी माँ मुझे मेरी तरफ देख करके मुस्कुराती है, मेरा स्वागत करती है। But the smile turns into a frown when I ask her whether I could go for a party at Vishal's house. लेकिन जब मैं अपनी माँ से कहता हूँ कि माँ आज विशाल के घर पर एक पार्टी है, मैं आज उसकी पार्टी में चला जाऊं, Amma says must be back before nine. तो अम्मा मुझसे कहती है अच्छा ठीक है, लेकिन नौ बजे से पहले पहले वापस आ जाना। होता है, कहाँ गया, कैसे गया, कितनी देर लगा दी, टाइम पे क्यों नहीं आया, पचास तरह की बातें होती हैं। माँ को ज्यादा चिंता होती है, होती है। बच्चा कहीं चला जाता है खेलने में तो चार बार कहाँ गया, अभी तक आया नहीं है, ये है फलां है ढैंक है, पचास पच्चीस तरीके की बातें हो जाती हैं। अम्मा I am grown up now. और वो बच्चा कहता है समीर, माँ अब मैं बड़ा हो गया हूँ। Can I not stay out till all my friends leave, I ask. और फिर मैं मेरी माँ से पूछता हूँ कि माँ आपने तो कह दिया नौ बजे तक आ जाना, लेकिन जब तक मेरे दोस्त वहाँ रुके हैं तब तक मैं नहीं रुक सकता क्या वहाँ पे? मेरे सारे दोस्त चले जाएँगे वहाँ से तभी तो आऊँगा मैं। होता है ना ऐसा? होता है ना? पार्टी चल रही है तो पार्टी छोड़ के थोड़ी बीच में आ जाओगे। अच्छा जा, नौ बजे तक वापिस आ जाना। हम नौ बजे तक वापस कैसे आ जाऊँ? सारे दोस्त चले जाएँगे जब तो आऊँगा ना मैं, ऐसे बीच में छोड़ के कैसे आऊँगा? अच्छा बीच में छोड़ के कैसे आऊँगा? कोई ज़रूरत नहीं है जाने की, बैठ जा घर पे ही। ये लो। You think, बंद कर देना इसको। You think you are old enough to be on your own? तुमको क्या लगता है समीर, तुम बहुत बड़े हो गए हो अब, तुम्हारे हिसाब से करोगे सारी चीजें तुम? Remember you are still a child. ध्यान रखो अभी भी तुम एक बच्चे हो। Even though you think otherwise, चाहे तुम कुछ भी सोचो, you are at an in between age a teenager. तुम अभी छोटे हो, तुम अभी किशोरावस्था में हो, तुम अभी बड़े नहीं हुए हो। अरे यार हद हो गई, अभी तो कल तो कह रहे थे बड़े हो गए, कल तो कह रहे थे बड़ा हो गया हूँ। बोलो, मतलब अभी तुम बीच की उम्र के हो, ना तो बड़े हो और ना बच्चे हो। यार ये क्या मतलब हो गया किसी चीज का है? There is they that raises my hackles. और इसी चीज से तो मेरी परेशानी बढ़ जाती है बस। यार कभी तो कहते हो छोटा है, कभी कहते हो बड़ा है, ये क्या बात है? डिसाइड कर लो पहले आप, मैं छोटा हूँ या बड़ा हूँ। I stamp my feet, shout at her, और मैं जमीन पर अपने पैर मारता हूँ, माँ को चिल्लाता हूँ माँ की तरफ। I am old enough अम्मा, old enough to be on my own. अब मैं इतना बड़ा हो गया हूँ माँ, इतना बड़ा हो गया हूँ कि मैं अपना ध्यान रख सकता हूँ। I will not allow myself to be treated like a kid. और मैं नहीं चाहता हूँ कि अब मेरे साथ एक बच्चे के जैसा व्यवहार किया जाए। She gives me a stern look and asserts firmly. और मेरी माँ फिर मुझे सख्त निगाहों से देखती है, आँखें निकालती है मेरी तरफ। अच्छा ऐसे निकालती है ना? हम्म। <laughs>
इतना
सख्त निगाहों से मुझे देखती है। My decision is final. बस मैंने बोल दिया ना, मैंने जो डिसीजन ले लिया वो फाइनल है। नो पार्टी फॉर यू, कोई पार्टी वार्टी नहीं है। Not today, not ever, आज भी नहीं और कभी भी नहीं, कोई पार्टी नहीं है। I do not want you to end up as a wild wild colt. और मैं नहीं चाहता, मैं नहीं चाहती हूँ, मैं नहीं चाहती हूँ कि तुम एक जंगली घोड़े की तरह तुम व्यवहार करो अपना, गंवार रह जाओ तुम। बस बोल दिया ना, नहीं जाना कहीं पर भी, बात खत्म, बैठ जा आराम से चुपचाप।
इस तरह की चीज़ें होती हैं इस उम्र में। आप लोग तो इस उम्र से गुजर रहे हो, मैं तो घर गुजर चुका हूँ अब। आप लोग तो अभी गुजर रहे हो, अभी गुजरना है आपको तो पाँच सात साल और। बहुत सारी चीज़ें होंगी आपके साथ। लेकिन हो जाता है सब ठीक। गलत रास्ते पे ना चलें आप। Thank you very much. आज इतना ही रख पाएँगे हम इसको। और बाकी का जो है वो कल अपन इसको पूरा करेंगे इसके सेकंड पार्ट में। Thank you very much.